तो नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel Dream India Polytechnic में। आज का वीडियो लेक्चर हमारा है switchgear एंड protection का, ठीक। और आज हम इसमें सेकंड चैप्टर अपना पढ़ेंगे switchgear. ये आपकी Revision classes चल रही हैं, ठीक है। और ये Revision classes का आपका सेकंड वीडियो लेक्चर है। जिन लोगों ने इसके पहले वाला वीडियो लेक्चर नहीं देखा है तो वो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाएँ, ठीक, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाएँ या फिर आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर Revision में जो कि है देख सकते हैं। और साथ ही साथ आपकी मशीन की क्लासेस भी चल रही हैं और जल्दी ही आपकी आरएससी, आईएमईडी और पीएलसी की भी क्लास स्टार्ट की जाएँगी, ठीक। और पीएलसी और आईएमईडी इन दो सब्जेक्ट की Brahamstra series जो कि है चैनल पर अवेलेबल है, तो आप जाकर जो कि है देख सकते हैं। और वीडियो को सभी दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करें ताकि उनका भी Revision हो सके और वो भी अच्छे नंबर से पास हो सकें। तो देखिए आज के सब्जेक्ट, आज का जो हमारा वीडियो लेक्चर है उसमें हम पढ़ेंगे क्या, switchgear एंड protection. और आज हमारा जो सेकंड लेसन है आपका switchgear, इसको हम पूरा कंप्लीट करेंगे और साथ ही साथ आपको सभी का Revision कराएँगे। और एक चीज आप सभी लोग ध्यान रखें कि हमको कोई भी टॉपिक छोड़ना नहीं है, सभी टॉपिक को हम कवर करेंगे और इसलिए हम जो कि आपको Revision करवा रहे हैं ताकि आप अच्छे नंबर गेन पेपर में आराम से कर सकें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
देखिए, वे उपकरण जो पावर सिस्टम में, वे उपकरण जो पावर सिस्टम में इलेक्ट्रिकल सर्किट को बचाने के लिए कंट्रोल या आपके रेगुलेटिंग करने और स्विच की, स्विच करने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं या उपयोग किए जाते हैं, वह उपकरण आपके switchgear कहलाते हैं। देखिए क्या है, हम इसको सरल भाषा में समझते हैं कि वे उपकरण जो पावर सिस्टम में, पावर सिस्टम में इलेक्ट्रिकल सर्किट को ख़राब होने से बचाते हैं उसको हम switchgear कहते हैं, ठीक। वे उपकरण को हम switchgear कहते हैं। एक बार और हम पढ़ लेते हैं कि वे उपकरण जो पावर सिस्टम में इलेक्ट्रिकल सर्किट को, इलेक्ट्रिकल सर्किट को ख़राब होने से बचाते हैं, ठीक, इलेक्ट्रिकल सर्किट को बचाने के लिए, कंट्रोल या रेगुलेटिंग करने के लिए और आपके स्विच करने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं, उन उपकरण को हम switchgear कहते हैं। इसी switchgear की जो कि है दूसरी परिभाषा आपकी ये रही कि किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट में स्विचिंग, कंट्रोलिंग और प्रोटेक्टिंग के लिए जिन डिवाइस का यूज किया जाता है उन्हें switchgear कहा जाता है। आपको तीन परिभाषा हम बता चुके हैं, दो परिभाषा ये है और एक परिभाषा आप जो कि साधारण भाषा में याद कर सकते हैं कि किस पावर सिस्टम में किसी भी उपकरण को खराब होने से जो उपकरण बचाता है, ठीक, वे उपकरण जो पावर सिस्टम में, वे उपकरण जो पावर सिस्टम में इलेक्ट्रिकल सर्किट को खराब होने से बचाते हैं उनको हम आपका क्या switchgear कहते हैं। उदाहरण के लिए देखिए, उदाहरण आपके switchgear के अंतर्गत आपके उदाहरण कौन-कौन से होते हैं, switch, fuse, circuit breaker, isolator, relay, current और आपका पोटेंशियल, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर, आपका इंस्ट्रूमेंट, लाइटनिंग, आपका देखिए लाइटनिंग अरेस्टर और आपका कंट्रोल पैनल आदि। ये सभी आपके switchgear के जो कि है उदाहरण हैं। इसी में हम जो कि है थोड़ी सी लाइन और जोड़ देते हैं कि switchgear सिस्टम डायरेक्ट सप्लाई से कनेक्ट होता है। जो आपका switchgear सिस्टम होता है वो आपका डायरेक्ट सप्लाई से जुड़ा होता है, ठीक है।
इसे पावर ट्रांसमिशन के हाई और लो वोल्टेज दोनों पर दोनों साइड रखा जाता है। पावर आपके देखिए पावर ट्रांसमिशन के लो तथा हाई वोल्टेज दोनों साइड जो कि हम इसको रखते हैं। देखिए इसके बाद हम देखते हैं प्रोटेक्टिव गियर। देखिए आपका प्रोटेक्टिव गियर को हम हिंदी में क्या कहेंगे, रक्षी यंत्रावली, रक्षी यंत्रावली, ठीक। तो, तो इंग्लिश में नाम जो कि ज़्यादा अच्छा लग रहा है प्रोटेक्टिव गियर। देखिए किसी भी इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम में, किसी भी इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम में अगर फॉल्ट उत्पन्न होता है या फॉल्ट उत्पन्न होने की स्थिति हो जाती है तो उसे, तो उसमें लगे उपकरण की सुरक्षा के लिए जो भी डिवाइस या उससे संबंधित उपकरण प्रयोग में लाया जाता है उसको हम प्रोटेक्टिव गियर कहते हैं। देखिए जब भी आपके इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम में अगर कहीं पर फॉल्ट होने की संभावना हो या कहीं पर फॉल्ट होने वाला हो तो आपका प्रोटेक्टिव गियर क्या करता है, आपकी पावर सप्लाई, आपके पावर सिस्टम में लगे हुए उपकरण को जो कि है सुरक्षित कर देता है, मतलब कि अलग कर देता है, तो जिससे हमारा जो कि है उपकरण खराब होने से बच जाता है। तो उसी को हम कहते हैं प्रोटेक्टिव गियर। इसके बाद देखिए पर्पस ऑफ प्रोटेक्टर, आपका प्रोटेक्टर गियर के बारे में समझते हैं। सुरक्षात्मक गियर का उद्देश्य, आपका प्रोटेक्टिव गियर का उद्देश्य क्या होता है। देखिए प्रोटेक्टिव गियर का उद्देश्य या उपयोग करने से हमारे इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम में रिलेबिलिटी मतलब कि विश्वसनीयता बनी रहती है। जब भी हम प्रोटेक्टिव गियर का यूज करते हैं तो हमारे इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम में विश्वसनीयता बनी रहती है। इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम की स्थायित्व मतलब कि स्टेबिलिटी बनी रहती है, ठीक। आपके देखिए क्या स्टेबिलिटी और आपकी विश्वसनीयता जो कि है प्रोटेक्टिव गियर से बनी रहती है। देखिए प्रोटेक्टिव गियर का आपका तीसरा उद्देश्य क्या है, तीसरा और मेन उद्देश्य आपका जो कि है यह है प्रोटेक्टिव गियर आपके उपकरण को खराब होने से बचाती है, ठीक है। आप देखिए पावर सिस्टम में एक भारी नुकसान होने से बचाती भी, बचाना भी इसका उद्देश्य है, ठीक। पांचवा आपका है अगर कहीं इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम में फॉल्ट की उपस्थिति होती है तो उस उपकरण को यह डिस्कनेक्ट कर देता है और उपकरण सुरक्षित रहता है। देखिए माना कि आपकी ये जो कि है पावर जो कि है प्रोटेक्टिव गियर लगा हुआ है, ये आपकी इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम है, ठीक। और ये आपका जो इस साइड उपकरण लगा हुआ है जो, तो प्रोटेक्टिव गियर क्या करता है, जब भी आपकी कहीं इधर पे फॉल्ट होता है, शॉर्ट सर्किट होता है, तो इस उपकरण को ये डिस्कनेक्ट कर देती है। क्या कर देती है, डिस्कनेक्ट कर देती है, जिससे कि हमारा ये उपकरण जो कि है ख़राब होने से बच जाता है। इसके बाद हम देखिए पढ़ते हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ देखिए प्रोटेक्टिव गियर, सुरक्षात्मक गियर की विशेषता क्या क्या होती है। देखिए इसकी विशेषता क्या है, देखिए इसकी पहली विशेषता क्या है कि रिलेबिलिटी, विश्वसनीयता। किसी भी इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम में जो भी उपकरण प्रयोग किए जाते हैं, जो आपके डिवाइस प्रयोग की जाती है, उसका पूर्ण निर्धारण प्रतिबंधों पर अवश्य ही प्रचालित होना चाहिए, ठीक। दूसरा है क्या आपका विशेषता इसकी, स्पीड और टाइम, यह वह, यह वह विशेषता है जो प्रोटेक्टिव स्क्रीन, प्रोटेक्टिव स्क्रीन को फॉल्ट भाग से अलग कर देती है। किसको कर देती है? आपकी जो प्रोटेक्टिव स्क्रीन होती है उसको फॉल्ट भाग से क्या कर देती है, अलग कर देती है और बहुत ही जल्दी जो कि है ये एक्टिव हो जाता है। इस देखिए इसकी हमारी तीसरी जो की विशेषता है वो है सेंसिटिविटी। ठीक, कोई भी प्रोटेक्टिव स्क्रीन, कोई भी प्रोटेक्टिव स्कीम तब कार्य करती है जब उसकी एक्चुएटिंग क्वांटिटी का मान आपकी प्री डिफाइंड रेंज, मतलब कि पहले जो पूर्ण निर्धारित, मतलब कि पहले जो निर्धारित की गई है उससे ज़्यादा हो जाती है तो प्रोटेक्टिव सिस्टम की यह एबिलिटी सेंसिटिविटी कहलाती है। ठीक, मतलब आपकी प्री डिफाइंड का मतलब क्या होगा, जो आपकी जैसे कोई भी उपकरण की तो कोई भी एक जो पूर्ण निर्धारित रेंज होती है जैसे 15 एम्पियर 20 एम्पियर, ठीक, तो उससे ज़्यादा हो जाती है तो उसकी प्रोटेक्टिव सिस्टम की यह एबिलिटी सेंसिटिविटी कहलाती है। ठीक है, इसके बाद हमारी देखिए चौथी विशेषता है सिलेक्टिविटी एंड डिस्क्रिमिनेशन। ठीक, सिलेक्टिविटी एंड डिस्क्रिमिनेशन, ठीक, तो ये क्या होता है, प्रोटेक्शन सिस्टम के प्रदोष मतलब कि फॉल्ट भाग को पहचानने की क्षमता को हम क्या कहते हैं, सिलेक्टिविटी कहते हैं। आपके पावर सिस्टम में या आपके प्रोटेक्शन सिस्टम में आपका कहाँ पर जो कि है फॉल्ट है उसको पहचानने की क्षमता जो कहलाती है वो हमारी कहलाती है सिलेक्टिविटी। तथा नॉर्मल कंडीशन तथा अब नॉर्मल कंडीशन स्थिति को पहचानने की क्षमता को हम क्या कहते हैं, डिस्क्रिमिनेशन कहते हैं। तो ये था हमारा छोटा सा जो कि है प्रोटेक्टिव गियर की विशेषताएँ। ठीक से पहले पढ़ेंगे फ्यूज के बारे में। फ्यूज क्या होता है सबसे पहले ये जानते हैं। और देखिए क्या होता है, फ्यूज एक प्रोटेक्टिव सिस्टम होता है जो मुख्य परिपथ में लगा होता है। यह मेन सर्किट में सीरीज क्रम में लगा होता है। इसको मुख्य परि इसको मुख्य परिपथ के फेस फेस वाले तार में सीरीज में लगाया जाता है। देखिए यहाँ से आप जो कि समझ सकते हैं कि फ्यूज क्या होता है आपका। सबसे पहले तो फ्यूज आपका क्या है, एक प्रोटेक्टिव सिस्टम है। क्या है, प्रोटेक्टिव सिस्टम है, और ये आपका जो कि है मुख्य परिपथ में लगा होता है। ये आपके मेन सर्किट में सीरीज क्रम में लगाया जाता है और आपके जो मुख्य परिपथ है उसके फेज वाले तार में आपका जो कि है फ्यूज लगा होता है, सीरीज में लगा होता है। ठीक, इसके बाद हम इसमें आगे पढ़ेंगे कि फ्यूज में एक धातु का फ्यूज में एक धातु का छोटा तार होता है। जब सर्किट में ओवरलोड की स्थिति आती है तो परिपथ में धारा का मान अत्यधिक बढ़ जाता है। ठीक है, और जब अत्यधिक भार अत्यधिक भार एक छोटे से तार से होकर गुजरता है, जब आपका अत्यधिक भार, जब आपका देखिए अत्यधिक भार मतलब कि ओवरलोड जो कि है आपका, जब आपका एक छोटे से पतले से तार से होकर गुजरता है तो फ्यूज पिघल जाता है, जिससे परिपथ का लोड के कनेक्शन टूट जाता है। इस प्रकार हमारा फॉल्ट वाला सेक्शन, इस प्रकार हमारा फॉल्ट वाला सेक्शन हेल्थी सेक्शन से अलग हो जाता है। ठीक, और देखिए एक चीज़ और आपको जो कि है नॉलेज के लिए बता दें कि फ्यूज का जो आविष्कार है वो आपके एडिसन ने किया था। किसने किया था? फ्यूज का आविष्कार एडिसन ने किया था। तो ये हमको जो कि है एक नई चीज़ जानने को जो कि है मिल गई। अब आपको हम साधारण भाषा में पूरे फ्यूज की वर्किंग जो कि है समझा देते हैं। सबसे पहले तो हम जानते हैं कि फ्यूज होता कैसा है। तो देखिए आपको बता दें, हम आपको चित्र बनाकर दिखा देते हैं एक रफ डायग्राम, ठीक है। आप थंबनेल में वीडियो, आप वो फ्यूज का इमेज आप देख ही चुके हैं। ये आपका इस तरह से फ्यूज होता है। आपके दो साइड धातु की जो कि है एक ढक्कन टाइप लगे होते हैं और बीच में एक पतला सा तार होता है और ये पूरी जो की है इतनी फ्रेम ये कांच की बनी होती है। आपको नीचे फोटो दिख रही होगी, ठीक है, ये कांच की बनी होती है। अब क्या होता है, जब भी आपके जो कि ये मान लीजिए ये आपकी पावर सिस्टम की ये जो लाइन है, ठीक, जब भी इसमें ओवरलोड होगा, ओवरलोड होगा और आपके इस इस साइड आप मान लीजिए जो कि ये उपकरण लगे हुए हैं, ठीक है, जब आपका ओवरलोड इस पर होगा, ओवरलोड होने से क्या होता है, आपके तार का तापमान बढ़ जाता है। ओवरलोड होने से क्या होता है, आपके तार का तापमान बढ़ जाता है। जब इस तार का तापमान बढ़ जाएगा, ठीक, तो इसमें जो ये पतला तार लगा हुआ है फ्यूज के अंदर, जो फ्यूज के अंदर पतला तार लगा है तो ये पिघल जाता है। क्या हो जाता है, पिघल जाता है। और आपका यहाँ से यहाँ तक धारा का मान जो कि है, धारा का कनेक्शन आपका कट जाता है, अर्थात धारा का मान क्या हो जाता है, जीरो। आपका कनेक्शन यहाँ से कट जाएगा तो आपके ये उपकरण क्या है, सुरक्षित बच जाएंगे। तो यही आपका देखिए मुख्य उद्देश्य जो कि है फ्यूज का। फ्यूज आपका जो कि है आपका प्रोटेक्टिव सिस्टम है और ये आपकी लाइन में इसलिए लगाया जाता है ताकि हम बड़े फॉल्ट होने से बच सकें, ठीक। तो ये था हमारा फ्यूज। अब हम इसके एडवांटेज, डिसएडवांटेज और आपके कैरेक्टरिस्टिक के बारे में इसको समझ लेते हैं। सबसे पहले आता है लाभ। एडवांटेज क्या होता है, फ्यूज सबसे सस्ती प्रोटेक्टिव डिवाइस है। मतलब कि जो आपका फ्यूज होता है ये आपका ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता है, ये आपका ज़्यादा सस्ता होता है, ठीक है। इसकी देख रेख की ज़रूरत नहीं होती है। आपका जो फ्यूज है इसको मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं होती। सबसे जो आपका मेन पॉइंट है, इसको मेंटेनेंस करने की जो कि है कोई भी आवश्यकता नहीं होती है। तीसरा हमारा पॉइंट है, यह बिना शोर या धुआं के हैवी शॉर्ट सर्किट करंट को ब्रेक कर देता है। क्या है, ये आपका जो फ्यूज है ये ज़्यादा शोर भी नहीं करता है और ना ही धुआं करता है। और शोर और धुआं ना कर आपका करे बिना हैवी शॉर्ट सर्किट को क्या कर देता है, ब्रेक कर देता है, मतलब कि रोक देता है। एक आपका बड़ा शॉर्ट सर्किट होने से जो कि है फ्यूज बचा देता है। सर्किट चौथा है आपका, सर्किट ब्रेकर की अपेक्षा प्रचालन के न्यूनतम समय मेंटेनेंस आपका मिनिमम टाइम आपका off minimum time of operation को बहुत ही कम किया जा सकता है, ठीक है। तो ये थे इसके लाभ। अब हम देखिए लाभ जब किसी चीज़ के होते हैं तो उस चीज़ की हानि भी जो कि है होती है। हानि देखिए क्या है, फ्यूज को सर्किट को फ्यूज के सर्किट को ब्रेक कर देते देने पर उसे बदलने में समय लगता है। देखिए जब आपका फ्यूज आपके सर्किट को ब्रेक कर देता है तो हमको फ्यूज बदलने में क्या लगता है, समय लगता है, ठीक, थोड़ा बहुत समय तो जो कि लगेगा ही।
फ्यूज के द्वारा अर्थ लीकेज, ठीक, इस, इस आप स्पेलिंग जो कि इसकी सही लिख लेना, L E A K A G, L E A K A G, ठीक है। फ्यूज के द्वारा अर्थ सर्किट से प्रोटेक्शन प्राप्त नहीं किया जा सकता है। इसके बाद चौथा तीसरा है आपका एक्यूरेट कैलिब्रेशन के योग्य नहीं होता है, ठीक। तो ये तो आपके जो कि हानि हो गई है। अब हम जो कि है जानते हैं इसके करेक्टरिस्टिक के बारे में, इसके अभिलक्षण क्या होते हैं, फ्यूज आपके एलिमेंट के अभिलक्षण जो कि क्या होते हैं। देखिए तो इसको भी हम पढ़ते हैं। देखिए सबसे पहले जो नॉर्मल करंट की उपस्थिति में फ्यूज एलिमेंट बिना वोल्टेज की स्थिति में रहता है। जब आपका नॉर्मल करंट रहता है तो आपका फ्यूज एलिमेंट जो कि है काम करता है, मतलब आपकी जो कि है वोल्टेज की स्थिति में रहता है, ठीक, सुरक्षित रहता है, मतलब हम समझ लें। लेकिन जब करंट नॉर्मल आपका एलिमेंट और मेल्टिंग पॉइंट तक गर्म होकर पिघल जाता है, ठीक, लेकिन जब करंट आपका नॉर्मल एलिमेंट, आपका करंट नॉर्मल एलिमेंट क्या होता है, मेल्टिंग पॉइंट तक गर्म होकर पिघल जाता है और शॉर्ट और सर्किट को ब्रेक कर और सर्किट को क्या करता है, ब्रेक करता है। इससे निम्नलिखित अभिलक्षण होते हैं। क्या अभिलक्षण होते हैं, देखिए हम यहाँ पर देख सकते हैं इसका आपका मेल्टिंग पॉइंट। देखिए मेल्टिंग पॉइंट हम किसको कहेंगे, सबसे पहले तो आप ये समझ लें, आपका जो फ्यूज के अंदर आपका पतला तार लगा होता है वो आपके जितने डिग्री पर जो कि है, जितने तापमान पर मेल्ट हो जाए अर्थात पिघल जाए, उसी को हम कहेंगे मेल्टिंग पॉइंट, ठीक। इसका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है, कम होना चाहिए, ठीक है। आपके एग्जाम्पल लेड, आपका टिन, हाई आपके कंडक्टिविटी, हाई कंडक्टिविटी मतलब क्या है, आपके एग्जाम्पल में सिल्वर, कॉपर। ऑक्सीकरण के कारण नष्ट होने के नुकसान, ऑक्सीकरण के कारण नष्ट होने से होने से मुक्त, ठीक। आपके ऑक्सीकरण के कारण आपके ये जो कि है आपका फ्यूज एलिमेंट जो कि है नष्ट नहीं होना चाहिए, जैसे कि सिल्वर। और लो कॉस्ट मतलब कि आपके ये सस्ते होना चाहिए, मतलब कम कीमत में होना चाहिए, जैसे कि एग्जाम्पल लेड, टिन, कॉपर।
तो देखिए अब हम देखेंगे कि फ्यूज आपके कितने प्रकार के होते हैं, टाइप ऑफ फ्यूज क्या होता है, इसके बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। ये आपका इससे एक क्वेश्चन जो कि ज़रूर से बनता है, तो वीडियो को ज़रूर से देखें। और अभी तक जिन लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया है तो सभी लोग अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर से कर दें।
फ्यूज, सबसे पहले तो फ्यूज का वर्गीकरण अगर हम करें तो आपके फ्यूज दो प्रकार के आपके होते हैं, एक होता है एसी फ्यूज और दूसरा होता है डीसी फ्यूज। एसी फ्यूज के अंतर्गत आपके दो तरह के आते हैं, एक आता है हाई वोल्टेज फ्यूज और दूसरा होता है low voltage fuse. High voltage fuse के अंतर्गत भी आपके तीन तरह के फ्यूज आते हैं। आपका देखिए पहला है cartridge type fuse, cartridge type H V H R C fuse, liquid type H V H R C fuse और expulse type H V fuse. Cartridge type fuse, ठीक, आपके लो वोल्टेज फ्यूज के अंतर्गत आपके पांच तरह के फ्यूज आते हैं। कार्टेज टाइप फ्यूज, ठीक, ड्रॉप आउट फ्यूज, आपका रिन्यूएबल और आपका स्ट्राइकर और स्विच फ्यूज, ठीक, ये पांच तरह के हो गए। अब ये कार्टेज टाइप जो फ्यूज है इसके अंतर्गत भी आपके दो तरह के फ्यूज आते हैं, डी टाइप कार्टेज फ्यूज और आपका लिंक टाइप।
लिंक टाइप जो कार्टेज फ्यूज होते हैं इसके अंतर्गत आपके दो तरह के आते हैं, वोल्टेज टाइप और आपका ब्लेड टाइप। केवल इतना याद रखें आप, वोल्टेज टाइप फ्यूज और ब्लेड टाइप फ्यूज, इतना ही आपको लिखना है, वोल्टेज टाइप फ्यूज और ब्लेड टाइप फ्यूज। तो इन सभी के बारे में जो कि हमको पढ़ना है तब जाके आपको पाँच नंबर मिलेंगे। इन सभी के बारे में जब आप थोड़ा-थोड़ा लिखेंगे तब जाकर के आपको पाँच नंबर मिलेंगे। और हम आपको एक चीज़ और बता दें कि जो जो आपके इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्यूज हैं तो उनके बारे में आपसे एक अलग से सेपरेट क्वेश्चन बन सकता है, जैसे कि एच आर सी फ्यूज क्या होता है इसके बारे में आप बताइए। तो इसके बारे में हम जो कि अलग से पढ़ेंगे, उसके लाभ हानि, संरचना, आपकी वर्किंग, ठीक, सब कुछ जो कि है अलग से पढ़ेंगे। अभी हम केवल पढ़ेंगे आपके टाइप ऑफ फ्यूज के बारे में, इन सभी के बारे में हम थोड़ा-थोड़ा लिख देंगे, बस थोड़ा-थोड़ा लिख देंगे। और आप इसमें से केवल पाँच जो कि ये चित्र बना दें, आपको पाँच नंबर बड़ी ही आसानी से मिल जाएंगे। अब हम आपको बताते हैं कि आपका क्वेश्चन बनता कैसे है, ठीक है। ये आपने देख लिया सभी लोगों ने, स्क्रीनशॉट जिसको लेना है स्क्रीनशॉट ले ले, वरना हम इसी की फ़ोटो जो कि है टेलीग्राम पर शेयर कर देंगे, तो वहाँ से आप लोग ऐसा ही डायग्राम बना लेना। ऐसा अगर आप डायग्राम बना लेते हैं तो आपका देखिए एक फ़ायदा बताएं, एक पेज जो कि है पूरा घेर लेगा आपकी ये को, ठीक, कॉपी का एक पेज पूरा घेर लेगा। इसके बाद आप फ्यूज के बारे में लिखेंगे, एसी डीसी फ्यूज के बारे में लिखेंगे, हाई वोल्टेज के बारे में लिखेंगे, लो वोल्टेज फ्यूज के बारे में लिखेंगे। इसके बाद तीन टॉपिक स्किप और आपके पाँच छः सात आठ नौ, नौ हेडिंग आपकी इसकी, तो नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह हेडिंग आप टोटल लिख देंगे तो ज़्यादा नहीं कम से कम आप पाँच से छः पेज भर देंगे। और जब पाँच से छः पेज एग्जामिनर देखेगा तो पाँच नंबर आपको आसानी से देगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम आपको क्वेश्चन के बारे में बता देते हैं, उसके बाद इन सभी को डिटेल से पढ़ते हैं, ठीक। डिटेल से नहीं मतलब थोड़ा-थोड़ा पढ़ते हैं, इसके बाद जो कि हम डिटेल से बात करेंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनके बारे में केवल। अब देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा गया है क्या आपसे, देखिए यहाँ पर शुरुआत में ही जो कि यह क्वेश्चन पूछा गया है कि फ्यूज क्या है, फ्यूज का कार्य सिद्धांत समझाइए, मतलब कि फ्यूज और फ्यूज की वर्किंग, ये एक आपका ये अलग क्वेश्चन हो गया, ठीक। अब है फ्यूज जी वाला तीसरा, सॉरी, ठीक, इलेक्ट्रिकल में प्रयोग होने वाले, इलेक्ट्रिकल में प्रयोग होने वाले विभिन्न प्रकार के फ्यूज का वर्णन कीजिए। आपका आगे यही क्वेश्चन आपका आ गया कि फ्यूज कितने प्रकार के होते हैं और इलेक्ट्रिकल में प्रयोग होने वाले विभिन्न प्रकार के फ्यूज का वर्णन कीजिए। तो इन सभी फ्यूज के बारे में आपको लिखना होगा। तो अलग से ये जो कि क्वेश्चन आता है तो पाँच नंबर में आता है। आपसे ऐसा भी पूछा जा सकता है कि फ्यूज क्या होता है और फ्यूज कितने प्रकार के होते हैं। तो क्वेश्चन कैसा भी पूछा जा सकता है, बस हमको जो कि है उसका आंसर आना चाहिए बस, ठीक है। और देखिए आपको एक चीज़ और बता दें, अभी हम जो कि है केवल लो वोल्टेज फ्यूज के बारे में पढ़ेंगे इतना पोर्शन, ठीक। इन तीन टॉपिक के बारे में हम इसके अगले वाले वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे, हाई वोल्टेज फ्यूज और इन तीनों के बारे में, वरना वीडियो वो जो कि है बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। आज हम केवल इतना पढ़ेंगे, लेकिन आपका क्वेश्चन जो कि है आपका आंसर दोनों का एक ही रहेगा, दोनों वीडियो लेक्चर एक ही रहेंगे आपके। आज हम केवल इतना पढ़ेंगे, इसके बाद हम इतना पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो चलिए जल्दी ही सभी टॉपिक को हम पढ़ते हैं जल्दी जल्दी। देखिए डीसी फ्यूज क्या होता है, डीसी फ्यूज के बारे में सबसे पहले जानेंगे। डीसी फ्यूज का आकार बड़ा होता है, डीसी फ्यूज का आकार जो कि ये बड़ा होता है। डीसी सप्लाई की, डीसी सप्लाई की आपके कांस्टेंट वैल्यू होने के कारण, डीसी सप्लाई की कांस्टेंट वैल्यू होने के कारण जो कि होती है कितनी, जीरो वोल्ट। डीसी सप्लाई की कांस्टेंट वैल्यू होने के कारण कितनी होती है इसकी कांस्टेंट वैल्यू, जीरो वोल्ट से ऊपर। इन्हें निगलेक्ट करना आसान नहीं होता है, मतलब कि नज़रअंदाज करना इन्हें आसान नहीं होता है, और साथ में इस सर्किट को बंद करना भी कठिन होता है। आपका डीसी फ्यूज हो गया ये, ठीक। इसके बाद आपका आता है एसी फ्यूज। सभी के बारे में हमको आसान सरल भाषा में लिखना है और कम से कम लिखना है, ठीक। अभी अब देखिए एसी फ्यूज क्या है। एसी फ्यूज आकार में हल्का होता है और प्रत्येक सेकंड में कम से कम उच्चतम तक 50 से 60 गुना ज़्यादा आपका क्या होता है, ऑसिलेट होता है। क्या होता है, ऑसिलेट होता है। परिणाम स्वरूप गलत वायर्स, गलत वायर्स के बीच आर्क को जनरेट करने के लिए या उत्पन्न करने के लिए कोई भी स्पेस नहीं होता है। इस कारण से इन्हें छोटे आकार में ढाला जा सकता है, ठीक। अब बात आती है यहाँ पर कि एसी फ्यूज कितने प्रकार के आपके होते हैं। जैसा कि हमने आपको देखिए यहाँ पर बताया था एसी फ्यूज कितने प्रकार के आपके होते हैं, AC low, high voltage fuse और लो वोल्टेज फ्यूज। तो देखिए एल वी फ्यूज और आपका H V fuse, low voltage fuse और हाई वोल्टेज फ्यूज। सबसे पहले हम जानते हैं आपके लो वोल्टेज फ्यूज क्या होते हैं, ठीक। इसके बाद हम हाई वोल्टेज फ्यूज के बारे में पढ़ेंगे। अब देखिए लो वोल्टेज फ्यूज पांच प्रकार के आपके होते हैं, ठीक। आप देखिए कुछ अपनी तरफ से भी बनाने का प्रयास करें, सरल भाषा बनाने का प्रयास करें। लो वोल्टेज फ्यूज पांच प्रकार के आपके होते हैं, सीधा सा आप लिखें। पहला होता है रिवायरेबल फ्यूज, दूसरा होता है कार्टेज फ्यूज, तीसरा होता है ड्रॉप आउट फ्यूज, चौथा होता है स्ट्राइकर फ्यूज और पांचवा होता है स्विच फ्यूज। और जो जो हम फ्यूज आपको पढ़ाएंगे उसकी जो की है फ़ोटो आपकी स्क्रीन के साइड में नीचे की ओर आपको देखने को मिलेगी, और इन सभी जो कि फ्यूज की हम फ़ोटो आपको टेलीग्राम पर सेंड कर देंगे, तो आप वहाँ से इनको डाउनलोड कर लेना, ठीक है। अब देखिए जो कि हमारा पहला टॉपिक है क्या है, रिवायरेबल फ्यूज। रिवायरेबल फ्यूज क्या होता है, यह एक एल वी फ्यूज है, मतलब कि लो वोल्टेज फ्यूज होता है, जो छोटे अनुप्रयोग जैसे जो घरों की वायरिंग, छोटे पैमाने, छोटे पैमाने के औद्योगिक धंधे और अन्य छोटे-छोटे कामों में प्रयोग किया जाता है। इसके देखिए सबसे सरल भाषा से लिखें कि आपका रिवायरेबल फ्यूज एक एल सी फ्यूज होता है और इनका प्रयोग छोटे-छोटे कामों में किया जाता है, जैसे कि घरों की वायरिंग में, छोटे पैमानों के औद्योगिक धंधों में और अन्य छोटे-छोटे कामों में इनका प्रयोग करते हैं। यह दो आवश्यक भाग होते हैं।
इसमें दो आवश्यक भाग होते हैं। रिवायरेबल फ्यूज में आपके दो जो कि है मेन पार्ट होते हैं। पहला आपका होता है फ्यूज बेस और दूसरा होता है फ्यूज कैरियर। फ्यूज बेस क्या होता है? जिसमें दो टर्मिनल होते हैं। फ्यूज बेस में दो टर्मिनल होते हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल। सामान्य तौर पर यह एलिमेंट पोर्सलिन से बना होता है। किससे बना होता है? पोर्सलिन से बना होता है। इस फ्यूज का अन्य एक भाग आपका क्या होता है? फ्यूज कैरियर। मतलब कि एक भाग हमारा फ्यूज बेस हो गया, दूसरा भाग हमारा क्या है? Fuse carrier. Fuse carrier क्या होता है? जो फ्यूज एलिमेंट को पकड़े रखता है, जो फ्यूज एलिमेंट को पकड़े रखता है उसी को हम फ्यूज कैरियर कहते हैं। बहुत ही सरल भाषा में लिखा हुआ है। फ्यूज कैरियर क्या होता है? जो फ्यूज एलिमेंट को पकड़े ले, पकड़ लेता है। यह element aluminium, tin, copper, lead आदि से बने होते हैं। यह element aluminium, tin, copper, lead आदि से जो कि है बने होते हैं। इसके बाद देखिए ये सभी आपके हैं फ्यूज एलिमेंट, ठीक। यह है आपका हीट रेजिस्टेंट और ये है आपका फ्यूज बेस, ठीक है। तो ये है इसका डायग्राम। आप ऐसे ही जो कि है तीन से चार, ठीक, चार पाँच जो कि है फ्यूज का डायग्राम बना दें और सभी फ्यूज के बारे में केवल लिखते जाएं, बस आपको पाँच नंबर आसानी से मिल जाएंगे। देखिए अब आता है हमारा दूसरा पॉइंट जिसका नाम है cartridge fuse. Cartridge type fuse में इंसुलेटेड मटेरियल पोर्सलिन अथवा शीशे से बनी बेलनाकार पोली नली होती है जिसे कार्टेज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जिसे कार्टेज कहा जाता है। इसके बाद इसमें फ्यूज वायर अथवा सप्लीमेंट का चूर्ण भरा होता है। इसमें क्या है? फ्यूज वायर अथवा आपका सप्लीमेंट का चूर्ण भर दिया जाता है। इसके बाद नली को दोनों तरफ से मेटल कैप द्वारा बंद कर दिया जाता है। देखिए ये है कुछ आपका इस चित्र इस, इस तरह से आप इसको देखिए जो कि ये चित्र से ही समझ सकते हैं। ये जो बनी हुई है ये पोर्सलिन और शीशे से बना एक बेलनाकार नली होती है जो आपकी पोली होती है अंदर से। ये आपका अंदर जो कि सूचक भरा हुआ है, ठीक, सूचक है। ये है आपका बोल्ट होल। क्या है? बोल्ट होल। और इसके दोनों साइड जो कि है ये मेटल की कैप लगी हुई है। क्या लगी हुई है? मेटल की कैप लगी हुई है। अब देखिए यह फ्यूज भी दो प्रकार के आपके होते हैं। जो आपके कार्टेज फ्यूज होते हैं ये आपके दो तरह के होते हैं, डी टाइप कार्टेज फ्यूज और दूसरा होता है लिंक टाइप कार्टेज फ्यूज, ठीक। सबसे पहले हम पढ़ते हैं डी टाइप कार्टेज फ्यूज के बारे में। इसके बारे में भी हमको केवल देखिए दो तीन लाइन जो कि लिख देनी है बस। देखिए डी टाइप कार्टेज फ्यूज क्या होता है? इस प्रकार का फ्यूज कार्टेज फ्यूज के आधार आपके एडेप्टर लिंक, एडेप्टर लिंक और कैप से बना होता है। किससे बना होता है? आपके फ्यूज के आधार, एडेप्टर लिंक और आपके कैप से बना होता है। फ्यूज के बेस में एक फ्यूज कैप शामिल होता है जो एडेप्टर लिंक का यूज करके कार्टेज द्वारा फ्यूज के साथ पैक किया जाता है। तो ये था आपका क्या? डी टाइप कार्टेज फ्यूज। इसके बाद दूसरा हमारा आता है link type fuse. Link type fuse क्या होता है? इस प्रकार के फ्यूज में, इस प्रकार के फ्यूज में फ्यूज एलिमेंट द्वारा करंट को करंट को स्टैंडर्ड स्थिति स्थिति में प्रवाहित किया जाता है। इस प्रकार के फ्यूज में फ्यूज एलिमेंट द्वारा करंट को स्टैंडर्ड स्थिति में प्रवाहित किया जाता है। फ्यूज एलिमेंट के, देखिए, फ्यूज एलिमेंट के कंटेनर को, फ्यूज एलिमेंट के कंटेनर को सिलिका रेत, किससे? सिलिका रेत, इसको आप देखिए अच्छे से पढ़ें, सिलिका रेत से, सिलिका रेत के साथ पैक किया जाता है। इस प्रकार के फ्यूज को फिर से दो भागों में बांटा जाता है। जो आपके लिंक टाइप फ्यूज होते हैं, इसको भी हमने दो भागों में बांटा है। तो आपके देखिए फ्यूज के जो कि है लो वोल्टेज फ्यूज के अंतर्गत आपके काफ़ी सारे फ्यूज आते हैं। इन सभी के बारे में आपको दो दो तीन तीन लाइन जरूर से लिखनी है, ठीक, तभी आपको पूरे नंबर दे दिए जाएंगे। लिंक टाइप फ्यूज के अंतर्गत हमने फिर से इसको दो भागों में विभाजित कर दिया है। देखिए एक आपका होता है blade and bolted type fuse, blade and bolted type fuse, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। लिंक टाइप फ्यूज के अंतर्गत आपके दो तरह के आते हैं, ब्लेड टाइप और आपके बोल्टेड टाइप और आपके ब्लेड टाइप, ठीक है। तो देखिए blade and bolted type fuse क्या होता है, इसको प्लास्टिक के साथ डिजाइन किया जाता है। यह फ्यूज किसी भी लोड के इलेक्ट्रिकल सर्किट में केवल परिवर्तनशील हो सकता है। तो आपका ये कौन सा होता है, blade type fuse. Blade type fuse का देखिए हम आपको चित्र दिखा देते हैं जिससे कि आपको समझ में आसानी होगी। ये है आपका ब्लेड टाइप फ्यूज और ये है आपका बोल्टेड टाइप फ्यूज। यहाँ पर लिखा दिख रहा होगा बोल्टेड टाइप फ्यूज और ये है आपका क्या, ब्लेड टाइप फ्यूज। इसमें देखिए ब्लेड टाइप फ्यूज क्या है, इसको प्लास्टिक के साथ डिजाइन किया जाता है। यह फ्यूज किसी भी लोड के इलेक्ट्रिकल सर्किट में केवल परिवर्तनशील हो सकता है। अब बोल्टेड टाइप फ्यूज क्या होता है, bolted type fuse, bolted fuse में प्लेटों को फ्यूज के आधार पर सेट किया जाता है। बोल्टेड फ्यूज को बोल्टेड फ्यूज में प्लेटों को किसमें, फ्यूज के आधार पर, जो कि आपके फ्यूज के आधार होता है, वहाँ पर हम बोल्ट की सहायता से इसको सेट कर देते हैं। जैसे कि आपको देखिए चित्र में हम दिखा दें, यहाँ पर हम इसके नीचे की साइड जो कि इसकी प्लेटों को बोल्ट से कस देते हैं यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा drop out fuse. Drop out fuse क्या होता है, ठीक, देखिए यही जो आपका जो सभी वर्गीकरण किया गया है, पढ़ हम इन सभी के बारे में ही रहे हैं। ये आपका देखिए आ गया ड्रॉप आउट फ्यूज, ठीक, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। इसे फ्यूज की इंटरप्टिंग कैपेसिटी कहते हैं। जब सर्किट में एक्सेसिव आपका करंट फ्लो करता है तब फ्यूज एलिमेंट मेल्ट कर जाता है, मतलब कि पिघल जाता है, जिससे सर्किट ओपन हो जाता है। इस आपके रेजिस्टेंस चेंज के प्रभाव से वोल्टेज ड्रॉप खुद ही कम हो जाता है, ठीक है। वोल्टेज ड्रॉप क्या हो जाता है, खुद ही कम हो जाता है। इसके बाद आता है हमारा चौथा पॉइंट, जिसका नाम है striker type fuse. Striker type fuse क्या होता है, इलेक्ट्रिकल सर्किट में, इलेक्ट्रिकल सर्किट में ट्रिप करने और बंद करने के लिए, इलेक्ट्रिकल सर्किट में ट्रिप करने और बंद करने के लिए स्ट्राइकर टाइप फ्यूज का प्रयोग या यूज किया जाता है। इस फ्यूज में विस्थापन के साथ साथ बहुत बल होता है। इस फ्यूज में विस्थापन के साथ साथ बहुत बल होता है। इस तरह से आप इसका चित्र बना सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हमारा पांचवा पॉइंट आता है पाँचवें पॉइंट में देखिए हम पढ़ेंगे स्विच टाइप फ्यूज। लास्ट आपका है ये switch type fuse. Switch type fuse एक मेटल स्विच और एक फ्यूज के साथ, स्विच टाइप फ्यूज एक मेटल स्विच और एक फ्यूज के साथ आपके कंबाइंड होता है। ये फ्यूज आपके मैनुअली लो और medium intermediate intermediate voltage level में यूज किया जाता है। हम आपको देखिए इसका चित्र दिखा दें। स्विच टाइप फ्यूज का देखिए डायग्राम आपका कुछ इस तरह से आपका होता है इसका, ठीक। ये है आपका स्विच टाइप फ्यूज। तो देखिए
तो देखिए लो वोल्टेज फ्यूज के बारे में जो कि हम पढ़ चुके हैं, अब बारी हमारी आती है हाई वोल्टेज फ्यूज के बारे में पढ़ने की। तो वीडियो को जल्दी से अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें ताकि वो भी switchgear का जो कि है Revision कर सकें। तो चलिए अब पढ़ते हैं हम हाई वोल्टेज फ्यूज के बारे में।
साथ ही इसके अंतर्गत जो आपके फ्यूज आते हैं, जैसे कि आपके कार्टेज फ्यूज, ठीक है, cartridge type fuse, liquid type fuse और आपका एक्सपल्स टाइप फ्यूज, इन तीनों के बारे में जो कि हम पढ़ेंगे। और आपको सारे डायग्राम जो कि हमने टेलीग्राम पर डाल दिए हैं आपके इतने जितने भी आपके फ्यूज पढ़ाए थे। आज जो कि हम देखिए सबसे पहले पढ़ेंगे हाई वोल्टेज फ्यूज क्या होता है, ठीक है। H V fuse, high voltage fuse का यूज ट्रांसफार्मर जैसे इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर, छोटे पावर ट्रांसफार्मर को प्रोटेक्ट मतलब कि सुरक्षा देने के लिए या करने और पावर सिस्टम में भी किया जाता है, ठीक है। हाई वोल्टेज फ्यूज का यूज कहाँ कहाँ करते हैं हम? आपके ट्रांसफार्मर जैसे इंस्ट्रूमेंट में, छोटे पावर ट्रांसफार्मर में और आपके छोटे पावर ट्रांसफार्मर को प्रोटेक्ट मतलब कि सुरक्षा प्रदान करने में और पावर सिस्टम में इसका उपयोग हम करते हैं। ये फ्यूज आमतौर पर 1500 वोल्ट से एक लाख आपका अड़तीस हज़ार वोल्ट से अधिक वोल्टेज के लिए चार्ज किया जाता है, ठीक। आपका जो हाई वोल्टेज फ्यूज है वो आपका 1500 वोल्ट से आपका एक हज़ार एक लाख अड़तीस हज़ार वोल्ट तक के लिए जो कि है इससे ज़्यादा के लिए चार्ज किया जाता है। एच वी फ्यूज में फ्यूज भाग को कॉपर, सिल्वर तथा टिन का उपयोग करके तैयार किया जाता है ताकि यह स्टेबल परफॉर्मेंस दे सके, ठीक है। तो ये था आपका हाई वोल्टेज फ्यूज। अब इसके अंतर्गत जो आपके तीन फ्यूज आते हैं, पहला तो आपका cartridge type H V R C H H R C fuse, दूसरा है लिक्विड टाइप फ्यूज और तीसरा एक्सपल्स टाइप फ्यूज, ठीक है। तो इन तीनों के बारे में भी जो हम पढ़ते हैं तो आप यहाँ पर लिखेंगे कि H V fuse, high voltage fuse आपके तीन प्रकार के होते हैं, ठीक। आप उनके नाम लिख देंगे। सबसे पहले जो, जो कि हम पढ़ेंगे, सबसे पहले हम पढ़ेंगे cartridge type H R C fuse क्या होता है, ठीक है। H V H V H R C fuse क्या होता है? देखिए यह पोर्सिलिन का बना खोखलाकार, ठीक, यह पोर्सिलिन का बना खोखलाकार बेलनाकार पिंड होता है जिसके दोनों सीटों पर ब्रेस मतलब कि पीतल की बनी टोपियां लगी होती हैं, ठीक। ये आपका एक खोखला आपका जो कि है खोखला बेलनाकार पोर्सिलिन का बना हुआ एक आपका जो कि ये भाग होता है, ठीक। इसकी दोनों साइड पीतल की टोपी लगी होती है।
एचआरसी के फ्यूज आपके कंपोनेंट, एचआरसी के फ्यूज कंपोनेंट को हेलिक्स रूप से काटा जाता है, ठीक, हेलिक्स रूप में काटा जाता है, जो आपका देखिए ऊपर जो आपका अपर वोल्टेज पर कोरोना इफेक्ट को डिपेंड करता है, जो आपके देखिए आप, आपके अपर वोल्टेज पर कोरोना इफेक्ट पर डिपेंड करता है, ठीक है। इसमें दो फ्यूज किए गए एलिमेंट सम्मिलित होते हैं, इसमें जो कि है दो फ्यूज किए गए एलिमेंट सम्मिलित होते हैं, जैसे कम रेजिस्टेंस, जैसे कम रेजिस्टेंस और हाई रेजिस्टेंस, और जो एक दूसरे के समानांतर स्थित होते हैं। कम रेजिस्टेंस वायर नॉर्मल करंट को लेते हैं, जो फॉल्ट स्थिति में शॉर्ट सर्किट, जो फॉल्ट स्थिति में शॉर्ट सर्किट की करंट को घटाता या उसे उड़ा देता है, ठीक है। तो ये था आपका क्या, cartridge type H V H R C fuse. आप देखिए जितना हो सके उतना इसके बारे में लिख दें, ठीक, आप जितना जो कि इसका याद कर सके उतना इसके बारे में लिख दें। इसके बाद देखिए इसका ये है डायग्राम, ये है आपकी फ्यूज लिंक, ये है फ्यूज एलिमेंट, ये है फिलिंग मटेरियल और ये है आपकी दो तांबे की टोपी अगल बगल, ठीक है। इसके बाद देखिए हम पढ़ेंगे expulse type H V fuse क्या होता है। Expulse type H V fuse, ये दोनों बड़ी ही आसान भाषा, सरल भाषा में लिखे हैं, केवल एक जो कि इसके पहले वाला फ्यूज ही थोड़ा कठिन था, ये दोनों बहुत ही आसान है। इस प्रकार के फ्यूज व्यापक रूप से फीडर और ट्रांसफार्मर, ये ट्रांसफार्मर लिखा हुआ है शॉर्ट में, ठीक है। इस प्रकार के फ्यूज व्यापक रूप से फीडर और ट्रांसफार्मर की सुरक्षा के लिए उपयोग किए जाते हैं, क्योंकि इनकी कम लागत होती है। इसे ग्यारह के वी, ग्यारह के वी के लिए बनाया जाता है और उनकी टूटने की क्षमता कितनी होती है, 250 एम वी ए तक होती है, 250 एम वी ए तक होती है। इसके बाद देखिए दूसरा आपका, तीसरा आपका पॉइंट आता है लिक्विड टाइप फ्यूज के बारे में। लिक्विड टाइप फ्यूज क्या होता है, देखिए अगर आप इन सभी फ्यूज के बारे में अच्छे से लिख देते हैं तो आपको 5 में से 5 नंबर पूरे दिए जाएंगे, भले ही आप चित्र बनाएं अथवा ना बनाएं। लेकिन अगर हमारी सलाह माने तो आप 4 से 5 चित्र आप बना दें, जो जो आपको फ्यूज के सरल चित्र लगे उनको आप बना दें, और सभी फ्यूज के बारे में आप भले ही दो दो तीन तीन लाइन लिखें, लेकिन लिख दें जरूर, ठीक है। Liquid type high voltage fuse क्या होता है, इस, इसका फ्यूज, ठीक, इसका यूज, इसका यूज ज़्यादातर हाई वोल्टेज सर्किट में किया जाता है। आपका जो लिक्विड टाइप फ्यूज होते हैं इनका उपयोग हम हाई वोल्टेज करंट में करते हैं। इसका यूज ट्रांसफार्मर की सुरक्षा के लिए या आपका 400 एम्पियर से अधिक रेटिंग वाले सर्किट के लिए किया जाता है। फ्यूज में ग्लास ट्यूब होता है जो कार्बन टेट्राक्लोराइड, जो कार्बन टेट्राक्लोराइड से भरा होता है, ठीक है। फ्यूज एलिमेंट ग्लास ट्यूब के अंदर होता है। इसका देखिए ट्यूब के एक सिरे को सील कर दिया जाता है और दूसरे सिरे आपको दूसरे सिरे पर क्या होता है, फास्फोरस कांस्य, फास्फोरस कांस्य तार की मदद से ग्लास ट्यूब के अंदर में ठीक कर दिया जाता है, ठीक है। जो आपका इसका एलिमेंट होता है, जो इसका तार लगा होता है इस फ्यूज में, वो आपके लिक्विड के अंदर होता है, ठीक है, लिक्विड के अंदर लगा होता है। तो ये था आपका liquid type H V fuse.
तो देखिए, जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने फ्यूज का वर्गीकरण जो कि है पूरा अच्छे से समझ लिया है, ठीक है। अब इसके बाद आपका अगला टॉपिक जो आता है वो आता है H R C fuse. H R C fuse से एक आपका पाँच नंबर में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए हम पढ़ते हैं एच आर सी फ्यूज के बारे में, ठीक है। एच आर सी फ्यूज आपसे ये जो कि है क्वेश्चन पूछा जा सकता है पेपर में पाँच नंबर में कि high rupturing capacity H R C fuse क्या होता है। एच आर सी फ्यूज का ही फुल फॉर्म ये है। अगर आपसे पूछ ले कि एच आर सी फ्यूज क्या होता है तो उसका संक्षिप्त से वर्णन कीजिए। तो आपको देखिए इसकी इंट्रोडक्शन, संरचना, वर्किंग और लाभ और हानि, एडवांटेज डिसएडवांटेज, ठीक है। तो ये सभी लिखना होता है, तब जाकर आपको पाँच नंबर पूरे मिलते हैं। और डायग्राम भी जो कि हमको इसका बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम समझते हैं एच आर सी फ्यूज का इंट्रोडक्शन, ठीक है। और आपको देखिए, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपको हमारे चैनल पर polytechnic first year, second year और थर्ड ईयर के सभी सब्जेक्ट जो कि पढ़ाए जाते हैं सबसे सरल भाषा में, और साथ ही नोट्स भी बनवाए जाते हैं। और अगर आपको 5th semester का कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना है तो आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पर आपको सभी की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। देखिए, फ्यूज एक प्रोटेक्शन डिवाइस होता है, सभी लोगों को पता है कि फ्यूज एक जो कि है प्रोटेक्शन डिवाइस होता है, जिसका यूज किसी डिवाइस या सर्किट को ओवर करंट या शॉर्ट सर्किट के कारण होने वाले गंभीर डैमेज से बचाने के लिए किया जाता है। देखिए, एक तरह से ये देखा जाए तो इतनी लाइन जो कि है ये सभी लोगों को पता होती है, तो ये चीज़ जो याद करने की बिल्कुल भी नहीं है। ये एक्स्ट्रा जो कि हमने अपनी तरफ से लगाई है, क्योंकि जो कि है इतनी चीज़ सभी लोगों को पता होता है। देखिए, फ्यूज क्या होता है, प्रोटेक्टिव डिवाइस होता है। इसका यूज किसमें करते हैं, सर्किट और डिवाइस को डैमेज होने से बचाने में, जो उसका शॉर्ट सर्किट के कारण जो हमारा नुकसान होता है उससे बचाने के लिए हम सभी फ्यूज का निर्माण जो कि हुआ है और उसी का जो कि उपयोग करते हैं। सभी लोगों को इतनी चीज़ पता है। इसके बाद क्या है इसमें, H R C fuse, H R C fuse cartridge, ठीक, कारतूस फ्यूज। आपको देखिए एक चीज़ आपको बता दें कि कार्टेज फ्यूज हम पहले जो पढ़ चुके हैं, ठीक, इसको हिंदी में देखिए इस तरह से लिखेंगे कार्टेज फ्यूज। अगर आपको पढ़ने में परेशानी हो, कार्टेज फ्यूज जो कि इसको पढ़ते हैं। अब कार्टेज का हिंदी में मतलब क्या होता है, तो कारतूस, ठीक। कार्टेज को हम हिंदी में क्या कहेंगे, कारतूस फ्यूज। ये कारतूस की जो आपका कारतूस के समान होता है, ठीक है, इसीलिए इसे जो कि है कार्टेज फ्यूज कहते हैं। H R C fuse cartridge fuse के ही विकसित रूप है। इससे पहले जो हमने कार्टेज फ्यूज पढ़ा था उसी का ही एक विकसित रूप है आपका एच आर सी फ्यूज, ठीक है। तो इतनी बात समझ में आ गई होगी सबको। इसकी और इसकी क्षमता 66 के बी से 500 एम वी ए तक होती है, इसलिए इसे cartridge type high rupturing capacity वाले फ्यूज भी कहते हैं। देखिए एक चीज़ और आपको बता दें, अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ ले कि cartridge type high rupturing capacity का फ्यूज का जो कि है वर्णन कीजिए, तो आप लोग कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो।
एचआरसी फ्यूज को ही हम कहते हैं cartridge type high rupturing capacity fuse, ठीक है। इसके बाद संरचना के बारे में इसके पढ़ते हैं थोड़ा। देखिए, एक एससीआर फ्यूज एक प्रकार का कार्टेज फ्यूज होता है। ये भी देखिए लाइन लाइन जो कि है रिपीट कर दी है। आप एक चीज़ ध्यान रख के चलें कि आप दो जो कि 5th semester में जो स्टूडेंट्स हैं तो उनको जो कि है पेपर देते देते इतना एक्सपीरियंस हो गया होगा कि आपको कॉपी भर के आना है। हमारा मेन मोटिव क्या रहेगा, सबसे पहले तो कॉपी भर के आना है हमको पूरी, ठीक है। आप जितनी ज़्यादा कॉपी भरेंगे उतनी ज़्यादा जो कि आपको नंबर मिलेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा हम क्वेश्चन के बारे में लिखने का प्रयास करेंगे और उल्टा सीधा नहीं लिखेंगे, वही लिखेंगे जो क्वेश्चन में पूछा होगा, ठीक है। संरचना में क्या लिखेंगे, एक एचआरसी फ्यूज एक प्रकार का कार्टेज फ्यूज होता है जिसमें फ्यूज एलिमेंट एक पारदर्शी कैप्सूल के भीतर संलग्न होता है। मतलब कि इसमें जो फ्यूज होता है आपका फ्यूज एलिमेंट, वो आपके पारदर्शी कैप्सूल मतलब कांच का एक बना आपका कैप्सूल होता है उसके अंदर होता है। देखिए, जो आमतौर पर स्टेटाइक एक सेमी आपका सिरेमिक पदार्थ जिसमें अच्छा मैकेनिकल पावर होता है, आपका जो सिरेमिक पदार्थ होता है उसका अच्छा मैकेनिकल पावर होता है, से बना होता है। निर्माण निर्माता अब सेरेमिक पदार्थ, निर्माता जो कि है बनाने वाले जो आपकी कंपनी वगैरह हैं वो अब सिरेमिक पदार्थ की बजाय आपका एपॉक्सी रेजिन का यूज करने लगी है। किसका यूज करने लगी है? एपॉक्सी रेजिन का यूज करने लगी है अब, ठीक। पहले जो कि है सिरेमिक पदार्थ का यूज करते थे। इसके बाद देखिए, इसी संरचना में आप इतना भी लिख दें तो काम चल जाएगा, लेकिन देखिए हमको थोड़ा ज़्यादा लिखना है तो हम क्या करेंगे, तो देखिए इसी में हम थोड़ा और लिखेंगे कि कैप्सूल में दो एंड कैप लगे होते हैं। सभी लोगों को देखिए ये चीज़ पता है कि जो आप डायग्राम बनाएंगे तो एच आर सी फ्यूज का, तो उसमें कैप्सूल के दोनों तरफ आपके एंड कैप लगी होती हैं, ठीक है। फ्यूज एलिमेंट बॉडी के अंदर एंड कैप के बीच कनेक्ट होता है। आपका जो फ्यूज एलिमेंट होता है, तार होता है जो, वो आपकी जो कैप है आपकी कैप एंड कैप उसके बीच में लगा होता है, ठीक है। आप लोग देखिएगा, देखिए बीच में में कनेक्ट होता है। पूरे सेटअप को इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि शॉर्ट सर्किट की स्थिति में उत्पन्न हाई प्रेशर का सामना कर सके। आपका जो कि है एस आर सी फ्यूज इस तरह से जो कि उसकी डिजाइन की गई है कि वो शॉर्ट सर्किट के समय आपके उत्पन्न हाई हाई प्रेशर जो उसमें उत्पन्न होता है वो उसको सहन कर सके, ठीक है। देखिए अब हम इसकी वर्किंग देखते हैं। फ्यूज एक ना फ्यूज एक ना जलने वाले आपके मटेरियल का बना होता है। फ्यूज एक ऐसे एलिमेंट जो कि ये मटेरियल का बना होता है जो जलता नहीं है और उसके अंदर एक पत्ती लगी होती है, एक तार आप मान ले, एक तार लगा होता है जो कि जब एक भारी मात्रा का करंट उसमें से गुजरता है तो वह पत्ती वहीं के वहीं पिघल जाती है और ज़्यादा करंट आगे नहीं पहुंचता है।
और सामना और आपका सामान खराब नहीं होता है। वैसे तो फ्यूज आपका जिंक, कॉपर, एल्यूमिनियम, सिल्वर आदि का बना होता है। तो देखिए वर्किंग में भी क्या है, वर्किंग में जो उसमें नॉर्मली प्रोसेस होती है वही जो कि हमने आपको लिखवाई है। और आपको एक चीज़ और बता दें, बिल्कुल भी जो कि है कम से कम टेक्निकल भाषा का यूज किया जा रहा है ताकि आपको याद करने में परेशानी ना हो, ठीक है। सरल से सरल भाषा में आपके नोट्स बनाने का प्रयास किया जा रहा है, तो आप लोगों का भी फर्ज बनता है जो कि है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। देखिए अच्छी चीज़ों को हमेशा बढ़ावा दें, ठीक, गलत चीज़ों को कभी भी बढ़ावा आप लोग ना दें, ठीक है। एक जो कि है आप अच्छी चीज़ों को आगे बढ़ाएं। ये वीडियो हमारी वीडियो नहीं, कोई भी चीज़ हो, मोटिवेशन की कोई वीडियो हो या कुछ भी हो, तो अच्छी चीज़ों को जो कि है ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दें, जिससे कि आपकी भी इमेज दूसरे की नज़रों में ज़्यादा बन सके, ठीक है। तो देखिए ये तो हो गई आपकी वर्किंग की बात। देखिए इसके बाद अब हम पढ़ेंगे फ्यूज ऑफ आपका प्रोसेस ऑफ फ्यूजिंग, फ्यूज की क्रिया। ये भी एक तरह से आपकी वर्किंग ही है, लेकिन वर्किंग से अलग आप इसको अगर लिखेंगे तो आपकी कॉपी ज़्यादा भरेगी और साथ ही उसको भी जो कि है लगेगा एग्जामिनर को कि आपने डिटेल से हर चीज़ समझाई है, ठीक। अगर पाँच नंबर में कोई क्वेश्चन आ जाता है तो पाँच नंबर आपको ऐसे ही नहीं मिल जाते हैं कि वर्किंग लिख दिया आपने, डायग्राम बना दिया, ठीक, चाहे जैसी आपने इंट्रोडक्शन लिख दिया, लाभ हानि लिख दी, आपको डिटेल से सब कुछ समझाना होता है जब जाकर उसको है जो कि है आपको पाँच नंबर मिलते हैं। अब हम पढ़ेंगे प्रोसेस ऑफ फ्यूजिंग। फ्यूज की क्रिया क्या होती है। गलन का प्रक्रम निम्न प्रतिक्रियाओं से मिलकर होता है। आपको साधारण भाषा में समझा दीजिए कि ये है क्या। आपके जो एलिमेंट के अंदर जो फ्यूज होता है, फ्यूज एलिमेंट, वो किस तरह से पिघलता है, उसी प्रोसेस के बारे में हमने इसको जो कि समझाया है, फ्यूजिंग की क्रिया, ठीक, इसी का नाम है। पहला आपका क्या है प्रोसेस, सिल्वर एलिमेंट का पिघलना। दूसरा प्रोसेस है एलिमेंट का बाष्पीकरण। तीसरा प्रोसेस है सिल्वर बाष्प और फिलिंग पाउडर का फ्यूजन। चौथा आपका जो है प्रोसेस वो है आर्क बुझना। देखिए सबसे पहले हम इसमें पहला स्टेप पढ़ेंगे सिल्वर एलिमेंट का पिघलना। चांदी के तार फ्यूज एलिमेंट का पिघलने का कार्य होता है। चांदी के तार फ्यूज एलिमेंट आपका जो होता है चांदी के तार का बना होता है, उसके पिघलने का कार्य इसमें होता है किसमें, सिल्वर एलिमेंट के पिघलने में पहला। दूसरा प्रोसेस क्या होता है, एलिमेंट का बाष्पीकरण। इसमें चांदी के तार का बाष्पीकरण हो जाता है और फ्यूज के अंदर सिरों के बीच आर्क बढ़ने लगता है, ठीक। तीसरा आपका प्रोसेस क्या है, सिल्वर बाष्प और फिलिंग पाउडर का फ्यूजन। इस फिलिंग मटेरियल का द्रवीकरण हो जाता है, ठीक, द्रवीकरण हो जाता है। चौथा आपका स्टेप क्या है, आर्क बुझना। आर्क बुझना क्या है, इसमें आर्क, इसमें उक्त द्रवीकरण प्रतिक्रिया आर्क को ठंडा कर देती है। तो चार जो की है, चार चार लाइन की ही आपकी जो की है डेफिनेशन हमने आपको बताई है। थोड़ा थोड़ा अगर आप इसके बारे में लिख देंगे तो आपका घाटा कुछ नहीं होगा, बल्कि फ़ायदा ही होगा।
एच आर सी फ्यूज के अलावा हम समझते हैं एडवांटेज क्या है। देखिए, हाई ब्रेकिंग कैपेसिटी होती है इसमें, जो एच आर सी फ्यूज होता है आपका, इसमें आपकी हाई ब्रेकिंग कैपेसिटी होती है। क्विक ऑपरेशन मतलब कि ये क्विक आपका ऑपरेशन कर देता है, जल्दी देख रेख की ज़रूरत नहीं होती है, इसकी मेंटेनेंस करने की इसमें कोई भी आवश्यकता नहीं होती है। चौथा है, इंस्टॉल करने में आसान व सरल होता है, इसको कहीं पर भी लगाने में, इंस्टॉल करने में आसानी होती है। ये हाई तथा लो करंट को क्लियर करने में सक्षम होता है। इसके बाद देखिए हानि देखते हैं हम, हानियाँ इसकी क्या हैं। हानियाँ में देखिए दो हानियाँ हैं इसकी। एक बार ख़राब होने के बाद इसको उपयोग में नहीं लिया जा सकता है, सभी लोगों को पता है, ठीक। तो ये जो नॉर्मली भाषा हम यूज करते हैं उसी भाषा में आपके सारे नोट्स बने हैं, बिल्कुल भी परेशान ना हो, नंबर आपके नहीं कटेंगे। बस टेक्निकल भाषा का अगर आप कम यूज करते हैं तो आपको याद करने में आसानी हो जाती है बस, ठीक है। और जो अगर आप किताब वगैरह खोलें तो उसमें ज़्यादातर टेक्निकल भाषा का ही यूज हो मिलता है आपको। एक बार ख़राब होने पर इसको दोबारा उपयोग में नहीं लिया जाता। और दूसरा इसका है हानि, इंटरलॉकिंग की संभावना ज़्यादा होती है। क्या है दूसरी इसकी इंटरलॉकिंग की संभावना इसमें ज़्यादा होती है।
तो देखिए अब बारी आती है, है आपकी आइसोलेटर को समझने की कि आइसोलेटर होते क्या हैं, ठीक है, इसके बारे में हम अच्छे से जानते हैं। अब
आइसोलेटर एक प्रकार का मैकेनिकल स्विच होता है जिसका यूज इलेक्ट्रिक, जिसका, जिसकी यूज, जिसका यूज आवश्यकता होने पर इलेक्ट्रिकल सर्किट के एक पॉइंट को अलग करने के लिए किया जाता है। आपका जो आइसोलेटर है इसका यूज किसमें किया जाता है, इलेक्ट्रिकल सर्किट के एक पॉइंट को अलग करने के लिए किया जाता है। यह नो लोड पर सप्लाई को ऑन या ऑफ करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक। इसके बाद आइसोलेटर स्विच, आइसोलेटर स्विच का यूज नो लोड की स्थिति में आपका इलेक्ट्रिकल सर्किट को ओपन करने के लिए किया जाता है। जब लाइन के मध्य, जब लाइन के माध्यम से करंट प्रवाहित होता है तो इसे ओपन नहीं किया जाता है। यह सर्किट, यह सर्किट ब्रेकर के दोनों एंड पर लगाया जाता है। इस प्रकार आपके सर्किट ब्रेकर की मरम्मत बिना किसी रिस्क के, बिना किसी दुर्घटना के आसानी से की जा सकती है। तो ये था आपका साधारण सा आइसोलेटर। अब इसके बाद हम इसके अनुप्रयोग के बारे में जानते हैं कि इसके क्या-क्या अनुप्रयोग हैं, ठीक। तो आप देखिए एकदम सरल भाषा में आपके लिए नोट्स बनाए गए ताकि आपको जो कि है पेपर के टाइम कोई भी जो कि है मुसीबत ना हो। इसके बाद देखिए अनुप्रयोग हम इसके देख लें कि इसका यूज ट्रांसफार्मर जैसे हाई वोल्टेज उपकरण में किया जाता है। आपका जो आइसोलेटर है उसका यूज हम कहाँ पर करते हैं, ट्रांसफार्मर जैसे हाई वोल्टेज उपकरणों में इसका यूज करते हैं। ये इलेक्ट्रिकल, यह आपके सॉरी ये एक्सटर्नल पर लॉकिंग सिस्टम के साथ या आपके आकस्मिक उपयोग को रोकने के लिए लॉक के साथ प्रोटेक्टेड होती है, ठीक। तो क्या होती है, प्रोटेक्ट होती है। इसके बाद सब स्टेशन में आइसोलेटर, सब स्टेशन में आइसोलेटर को हम जानते हैं इसके अनुप्रयोग में।
सब स्टेशन में आइसोलेटर, जब एक सब स्टेशन में कोई फॉल्ट उत्पन्न होता है, मतलब कि आपके जब एक सब स्टेशन में कहीं पर भी कोई भी फॉल्ट आता है तो आइसोलेटर उन सब स्टेशन में एक हिस्सा काट देता है। आइसोलेटर क्या करता है, उन सब स्टेशन के एक हिस्से को बंद कर देता है, मतलब कि काट देता है। इसके बाद कार्य सिद्धांत, हम इसकी वर्किंग को समझ लेते हैं। इसका देखिए, इसका कार्य सिद्धांत बहुत ही साधारण होता है और इसे अलग-अलग तीन अलग-अलग तरीके से ऑपरेट किया जाता है। आपका जो आइसोलेटर है इसका कार्य सिद्धांत बहुत ही साधारण होता है और इसको अलग-अलग, अलग-अलग तरीके से ऑपरेट किया जाता है। जैसे कि आपके मैनुअली, मतलब कि मैनुअली अर्ध स्वचालित और पूरी तरह से स्वचालित। कभी-कभी इंसुलेटर का यूज स्विच की तरह भी किया जाता है। जब सर्किट को ज़रूरत के हिसाब से ऑन और ऑफ करने का काम करता है, ठीक, यह क्या करता है, आपके इंसुलेटर जो आपका होता है ये सर्किट को ज़रूरत के हिसाब से ऑन तथा ऑफ कर देता है, ठीक, ऑन ऑफ करने का काम करता है, जो समानतः सिंगल पोल, डबल पोल, आपका थ्री पोल और फोर पोल में आता है। इसका यूज हम कहाँ कहाँ पर करते हैं, आपके सिंगल पोल में, डबल पोल में, थ्री पोल में और फोर पोल में। इसके बाद आप इसका चित्र बना देंगे, आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा इसका चित्र, ठीक है। इसके डायग्राम बनाने के बाद हम इसमें देखेंगे टाइप ऑफ आइसोलेटर क्या होता है। देखिए टाइप ऑफ आइसोलेटर क्या है, यह आपके जो कि है तीन प्रकार के होते हैं। इलेक्ट्रिकल आइसोलेटर मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, single break type isolator, double break type isolator और आपके पेंटोग्राफ टाइप आइसोलेटर। तो इन तीनों के चित्र आपको स्क्रीन पर शो होंगे, ठीक है। तो देखिए परेशान बिल्कुल भी ना हो, आपको समझाने का ऐसा प्रयास किया जाता है ताकि आपको जल्दी से जल्दी और आसान तरीके से समझ में आ जाए, ठीक। देखिए पहला हमारा क्या है, सिंगल ब्रेक टाइप आइसोलेटर। इस प्रकार के आइसोलेटर में एक बार में सिर्फ एक ही टर्मिनल कनेक्ट या डिस्कनेक्ट किया जाता है या होता है। इस प्रकार के आइसोलेटर जो आपके सिंगल ब्रेक टाइप आइसोलेटर होते हैं, इसमें एक बार में सिर्फ एक ही टर्मिनल कनेक्ट या डिस्कनेक्ट होता है। आपके देखिए कॉन्टैक्ट आर्म, कॉन्टैक्ट आर्म को दो कंपोनेंट में, कॉन्टैक्ट आर्म को दो कंपोनेंट में विभाजित किया जाता है। एक मेल कॉन्टैक्ट और एक मेल कॉन्टैक्ट को कैरी करता है और दूसरा जो आपका दूसरा आर्म होता है वो आपका फीमेल कॉन्टैक्ट को कैरी करता है। दूसरा वैकल्पिक कॉन्टैक्ट जो आपका बचा हुआ कॉन्टैक्ट है वो फीमेल आर्म को कैरी करता है। तो आपका पहला हो गया मेल कॉन्टैक्ट और दूसरा हो गया फीमेल कॉन्टैक्ट, ठीक है। आपको देखिए डायग्राम दिख ही रहा होगा साइड में। और देखिए इसके बाद करता है आमतौर पर पोस्ट इंसुलेटर, आमतौर पर पोस्ट इंसुलेटर आपके रोटेशन के कारण, पोस्ट इंसुलेटर रोटेशन के कारण arm connect slip, arm connect shift हो जाता है, जिस पर आर्म कनेक्शन फिक्स होता है, जिस पर क्या होता है, आर्म कनेक्शन फिक्स होता है। इसके बाद दूसरा हमारा आता है double break, double break type isolator. देखिए डबल ब्रेक टाइप आइसोलेटर क्या होता है, इसमें इसके बारे में भी हम जान लें कि इस प्रकार के आइसोलेटर में प्रत्येक तरफ के दोनों टर्मिनल कनेक्ट या डिस्कनेक्ट आसानी से हो जाते हैं, क्योंकि केंद्रीय टर्मिनल मूवेबल होता है। इस, इस, इस आपका जो डबल ब्रेक टाइप आइसोलेटर है, इसमें आपका प्रत्येक जो दोनों टर्मिनल आपके हैं, ये आपके कनेक्ट और डिस्कनेक्ट आसानी से हो जाते हैं, क्योंकि केंद्रीय टर्मिनल मूवेबल होता है। मतलब कि इसका केंद्रीय टर्मिनल जो होता है वो घूमने वाला होता है। क्या होता है? घूमने वाला होता है। इस प्रकार के आइसोलेटर में पोस्ट इंसुलेटर के तीन लोड होते हैं, ठीक। वह मिडिल इंसुलेटर एक आपके फ्लैट मेल या आपके ट्यूबुलर कनेक्ट, ट्यूबुलर कनेक्ट को होल्ड करता है, जिसे सीधे मिडिल, जिसे सीधे मिडिल पोस्ट इंसुलेटर के आपके स्पिन द्वारा बदला जा सकता है। तो ठीक है, ये था आपका डबल ब्रेक टाइप इंसुलेटर। इसके बाद हमारा तीसरा आता है, तीसरा और आखिरी आपका पेंटोग्राफ टाइप इंसुलेटर। देखिए पेंटोग्राफ टाइप इंसुलेटर क्या होता है? पेंटोग्राफ प्रकार का इंसुलेटर करंट switchgear स्थापना की अनुमति देता है। क्या देता है? करंट switchgear स्थापना की अनुमति देता है और इसके लिए कम से कम स्थान की जरूरत होती है। आपका जो पेंटोग्राफ टाइप आइसोलेटर होता है, इसके लिए हमें कम जगह की आवश्यकता होती है, ठीक, कम जगह की आवश्यकता होती है। पावर सिस्टम कनेक्शन के अनुसार इस प्रकार के आइसोलेटर को तीन भागों में बांटा जाता है। पेंटोग्राफ टाइप आइसोलेटर है, इसको हमने तीन भागों में जो कि है बांटा है। ये तीन जो कि आपके बड़े ही छोटे-छोटे हैं, एक एक लाइन के हैं। देखिए पहला इसका भाग है बस साइड इंसुलेटर। यह एक प्रकार का ऐसा इंसुलेटर होता है जो मुख्य बस से जुड़ा होता है। दूसरा है लाइन साइड इंसुलेटर, यह एक फीडर के इनलाइन साइड से जुड़ा होता है। और आपका तीसरा है ट्रांसफर बस टाइप आइसोलेटर। तो देखिए यह एक ट्रांसफार्मर की मुख्य बस से जुड़ा हुआ होता है। तो ये तो हमारे आइसोलेटर के बारे में आज हमने जाना।
तो देखिए आइसोलेटर तक जो कि हमने आज कवर किया है, इसके आगे के टॉपिक हम अगले वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे। और साथ ही साथ हम आपको बता दें कि आपको ऐसे ही सभी सब्जेक्ट के Revision करवाए जाएंगे Polytechnic 5th semester के। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। साथ ही आप में से ज़्यादातर लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो चैनल भी सब्सक्राइब करें और साथ ही वीडियो को शेयर ज़रूर से करें। तो चलिए मिलते हैं अब अगले वीडियो लेक्चर में। नमस्ते।